Hello everyone, welcome to study glows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, आज बात करेंगे पाकिस्तान की। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान ने न्याय का मजाक बनाया है। थर्सडे के दिन पाक की अदालत ने बेहद शर्मनाक फैसला सुनाया, जिसके बाद भारत सहित कई देश जो हैं उसके इस फैसले से नाराज है और सबसे ज्यादा अमेरिका खफा है, क्योंकि इस फैसले का संबंध जो है वो अमेरिका से है। आपको जानकारी दे दूं कि ये जो फैसला आया है ये डैनियल मर्डर केस के सिलसिले में आया है। डैनियल मर्डर केस जो है ये 2002 में काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में था और अब 2021 में जो है ये सुर्खियों में आ गया है। तो 2002 में एक्चुअल में हुआ क्या था कि वॉल स्ट्रीट जर्नल के जो पत्रकार थे daniel pearl, वो पाकिस्तान गए हुए थे और वहां पर वो आतंकी संगठन जो है अलकायदा है और पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी आईएसआई है उनके बीच में जो रिलेशन है उससे जुड़ी हुई जानकारी जुटा रहे थे और उन्होंने बहुत सारे एविडेंस जो है वो कलेक्ट कर लिए थे। अब इसी दौरान जो है उनकी किडनैपिंग कर ली गई और कई दिनों तक उनको बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया और फाइनली पर्ल की जो है सिर काटकर हत्या कर दी गई। और सिर्फ गर्दन काट कर उनकी हत्या नहीं की गई, बल्कि इतने ब्रूटल हत्याकांड का जो है वो वीडियो भी बनाया गया और उसे वायरल भी किया गया था। ये जो घटना हुई थी, इतनी ब्रूटल हत्याकांड जो हुआ, इसका अमेरिका ने बहुत ज़्यादा सख्त विरोध जताया और दबाव में आने पर चार लोगों को पर्ल की हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया और जो इसका मुख्य आरोपी है वो है ahmed omar saeed sheikh, इसको भी अरेस्ट कर लिया गया था। daniel pearl के जो हत्यारे हैं उनके खिलाफ पाकिस्तान की अलग-अलग अदालतों में 19 साल से केस चल रहे थे, लेकिन उनके खिलाफ या तो कभी सुनवाई टल जाती थी या फिर कभी कोई एविडेंस नहीं मिलते थे। और फाइनली ये जो मामला है, ये जो मर्डर केस का मैटर है, ये सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और वहां से उसे रिहाई दे दी गई। यानी कि ये जो रिहाई वाला फैसला है ये अब आया है और अब पाकिस्तान सरकार जो है काफ़ी दबाव में भी है, क्योंकि बहुत सारी कंट्रियों ने इसका विरोध किया है और अमेरिका का रुख जो है बहुत ज़्यादा कड़ा हो रखा है पाकिस्तान के इस फैसले के खिलाफ। दोस्तों, आपको जानकारी दे दूं कि ये जो daniel pearl मर्डर केस है, इसका जो मुख्य आरोपी है उमर सईद शेख, ये उन तीन आतंकवादियों में शामिल था जिन्हें भारत ने साल 2000 में अगवा किया गया जो विमान था आई सी एट वन फोर, उनके बंधकों के बदले उसको रिहा किया गया था। वर्तमान में अभी जो प्रेजेंट इसकी एज है वो 47 के अराउंड है। इस हत्याकांड के खिलाफ ये जो फैसला आया है रिहाई का, तो जो बाइडन की जो नई सरकार है उसने इसके अगेंस्ट जो है बहुत ही सख्त रुख अपना लिया है। और अमेरिका के जो नए विदेश मंत्री हैं एंटनी ब्लिंकन, इन्होंने फ्राइडे के दिन पाकिस्तान के जो विदेश मंत्री है शाह महमूद कुरैशी, उनको फोन किया और साथ ही उनको इस बात को क्लियर कर दिया कि पाकिस्तान अगर पर्ल के हत्यारों को सजा नहीं दे सकता है तो वो पर्ल के इस हत्यारे को अमेरिका को सौंप दे, वहां पर इनके ऊपर केस चलाया जाएगा।
एंटनी ब्लिंकन और कुरैशी के बीच जो बातचीत हुई है उससे ये बात तो बिल्कुल साफ हो चुकी है दोस्तों कि पाकिस्तान की इस हरकत को बाइडेन की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने काफ़ी ज़्यादा गंभीरता से लिया है और पाकिस्तान को ये कह दिया गया है कि अगर वो पर्ल के परिवार को इंसाफ नहीं दिला सकता है तो अमेरिका को ये जो आतंकवादी हैं वो सौंप दिए जाएं ताकि अमेरिका में उनके ऊपर केस चलाया जाए और पर्ल के परिवार को इंसाफ दिया जा सके। daniel pearl के ये जो हत्यारे आतंकी हैं अहमद उमर शेख, फहद नसीम, शेख आदिल और सलमान साकिब, इनकी रिहाई में पाकिस्तान सरकार के वकील जो हैं उन्होंने ना सिर्फ इनको रिहा करवाया है बल्कि एग्जिट कंट्रोल लिस्ट यानी ईसीएल जो है इनसे भी इनका नाम हटवा लिया है इन चारों का। इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि अब ये चारों आतंकी जो हैं बिना किसी रोक टोक के देश से बाहर भी घूम सकेंगे। लेकिन ये बात बिल्कुल साफ है दोस्तों कि अमेरिकी नागरिक और पत्रकार की ये जो बेरहमी से और ब्रूटल तरीके से हत्या की गई है इसके खिलाफ जो है अमेरिका का रुख काफ़ी ज़्यादा सख्त है और अमेरिका साफ कह चुका है कि पर्ल के परिवार को इंसाफ दिलाना यह अमेरिका की जिम्मेदारी है और ये जो फैसला पाकिस्तान की तरफ से आया है ये किसी भी कीमत पे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दोस्तों, पर्सनली मेरा भी ये मानना है कि इस तरीके का फैसला सुनाकर पाकिस्तान ने एक बार फिर ये साबित किया कि वो आतंकवाद का बहुत बड़ा समर्थक है। So here is the end of this lecture. Thank you so much for support.